उत्तरपूर्वी दिल्ली के बदमाशों के होसले बुलन दिन दहाडे बदमाश हत्या की वारदात को अंजाम दे रहे हैं बदमाशों ने दिन दहाडे खजूरी खास चौक पर युवक्की की हत्या बदमाशों ने सुवा घोप कर 27 साल के वरुण की निर्मम हत्या की लूट पाट का विरोध करने पर बदमाशों ने वरुण की की हत्या बदमाशों ने वरुण की दिल पर सुवा से कई वार किये पुलिस बदमाशों को पकड़ने में जुटी बदमाशों अपने माता पिता के साथ पहले पुस्ते बी ब्लॉग सोनिया बिहार में रहता था नमस्कार आप देख रहे हैं टीवी ट्वंटीनाइन न्यूज मैं हूँ आप तुमिश्वाल मैं इस समय स्वानिया बेहर सर्कुलर रोड पहले पुस्ता पर मौजूद हूँ यह बी अठारा का एड्रस है जिसमें आज सुबह पता लगा है कि कल पांच बज़ के बीस लकारी नहीं मिल पाई है दिली पुलिस द्वारा लेकिन इतना जरूर है कि पुलिस उसमें है अभी जांच में लगी हुई है और वहां से फिर उनको ट्रॉमा सेंटर रहफर कर दिया गया जहां पर इलाज के दोरान बरुन की मौत हो गई है लेकिन परवार वाले सीधा जगड़ा हो ही नहीं सकता आकिरकार लेकिन जगड़ा किस बज़े से हुआ और क्यों इस तरह की दर्दनाक मौत उसको दी गई इसका अभी भी किसी को कोई जवाब नहीं मिल पा रहा है लेकिन पुलिस अपने तैकिकात में अभी काम कर रही है संद्या जी संद्या जी क्या हुआ था जान करें यह कैसे हैं अब भाई मेरे घर आ रहा था तीन बज़े उसकी ड्यूटी खाता मौती है पांच बज़े की टाइम आता है वह बर को जड़ दो घंटा उसा आने में लगता है मेरे भाई वीजा बनते हैं अमेरिका के उस कंपनी में काम करता है उसका एड्रस मुझे कंफर्म पता नहीं है बताएगा है कि सिकूरिटी गाड़ का काम करता है कल क्या हुआ कल वो मेरे घर आ रहा था तीन बज़े की टाइम तो तीन बज़े वो पांच बज़े की टाइम तीन बज़े मम्मी से बात ही थी कि वो आएगा किनारेल पानी ले लिए थे इसने ठेली पर से तो एक लड़का कोई ब्लैक टीशट पैन रखी थी उसने लंबे बाल थे उसने हाथ के इशारे से मेरे भाई को बुलाया मेरे भाई नहीं गया तो उसने जैसे दुबारा मेरे फिर बाला है और फिर सामने से जैसे मेरे भाई बचाव करा उसने अपना चीना जफ्टी हुई है लोग महां के बता रहे हैं कि छीना जफ्टी भू है जो लेकर गया है उसको अजी पतानी वो कौन थे सड़क वाले होंगे हम किससे पर पपलिक उसको लेके जहीं चैस्म मु मेरे बाहा वाले जिस से मेरे भ्याएने महांगी थी पहलत किसे का पांच वजे की 9 पांस पांच के टाइम पने फोन से क्या थाएप तो इस लिए उन्होंने अपने फॉन से किया था उसने कहा तो इसके ब्लीडिंग हो रही थी यह ऐसे हाग पेट पेसे पकड़के और वो उस लड़के से मदद मांगी है उसने उसको तरस खाके स्कूटी पर भीठाया है उसकी स्कूटी पूरी ब्लेड में हो गई थी लड़का कोई होस्पिटल है खजूरी पर आसपास गितांजली नाम से अब पका भी नहीं पता हो गितांजली ही होस्पिटल है यह कोई और ते वह वहाँ पर लेके गए तो भी आ उसके बाद वहाँ पर एक अत्गंटस को खराब हो गया ति उन्होंने वहाँ ट्रीटमेंट पूरा नहीं था ते इसलिए उन्होंने की ट्रॉमा सेंटर में भेजा वहाँ जाके वह हमसे पहले पहुंचाया मैं उसके पीछे-पीछे ओटो में थी मैं पहुंची हूं 15 मिन्ट लगेने मेरे भाई कदम आपसे कोई बात नहीं उसके अक्सिजन लगा दी जाते ही ब्लीडिंग ज्यादा हो रही थी जब तक आप पहुंचे परवार वाले तब तक वह एक्सान नहीं सांस में था लेकिन मैं उसके पास ने जा सकती थी अमर्जेंसी में था उसके सब डॉक कुछ नहीं पता मैंने उसका पर्स चेक किया उसने बस में पास भी बनवे था कर्की Date का वह भी हो बार्च नहीं है फॉन है अब यह पदाय philosophic वज़से किसी से कुछ नहीं अब किसी से कुछ नहीं भाए लुगा मेरे सामने के पैदा हुआ नहीं किसी से कुछ नहीं करा शुना हुता है नी परस मिसिंग एक पता नहीं कि पुलीस वालों के पास है नहीं तोट रहा उसका उसका से लॉक्ता पूलिस ने मुझे से पूछा था जो बात ही वारदात वह मैंने बता दियों से इस टाम की कि कैशिक करेंगे उसके बात कुछ अच्छाल निकालेंगे कोई कुछ भी कर ले भाईया मेरा भाईया चला जो नाम सथी से आप बरुन को जाने थे हाहां वो ऐसाना मेरे साले बड़े वाले उनके साले थी तो लड़का भूत ही अच्छा था जी वहुत ही बड़िया ना तो हमने कभी में उसको कुछ भी कैद अ बात नलू कोई बात नहीं पूंध कोई बात नहीं तो गुस्जा करता था कर अपने भर के आप करता था बहुत ही अच्छा या लगता है त Zahlen क्टार किसकी वजह से होगा हुए क्या सबस्ते अभभर्ब PTLN यह लुए कुछ न कुछ तो रहा हो देखो इसके बारे में नहीं नहीं ऐसा नहीं है कुछ भी वह लडगा तो वाके में बहुत बढ़िया था उसके मावाब भी बहुत अच्छे बिचारे के बहन भाई भी एक हमारी बड़ी सलज है उनके घर में क्या नाम आता है यह आपके किनायदार चल्टी करके आरे थे तीन बजे चुटी हुए थी फाच बजे के करी रहे थे इनोंने अपनी बेहन के बाद दाउन थी इस वहें से लिए नारिया और पानी लेके उनके तरफ जा रहे थे तो खज़ीडी के रिचे इनके साथ हाथ्सा हुआ अच्छ क्या सुनने मिला आपक जो वाई के सड़क पर कोई आदमी थे जो वो नर्सी मोम की तरफ लेजे गए तो यह भी वही बोच रहे है अच्छा यह जो बरुन थे इनका नाम बरुन का उन्हीं की तुक्तिया हुई है तो क्या किस तरह के वह थे मरलब किस तरह कर अलगा था लड़ाई जगड़े वान अगर सावाल लेने भी आता था अपने दुकाल से सावाल लिया सीधा उपर यह भी नहीं किस चीज से लगड़ा कि क्यों के साथ ऐसा हमारे बहुत अच्छा लड़का था जब भी आता था विचारा बहुत प्यार से अंकल जी नमस्ते तो कि हमारा घर हमारा बहुत जैशन के वगड़ में की ला था सब्सक्रा फच्तर लगता है ना इक हो कुछ तो प्रवाद करने का रीडर रहा हुआ कुछ तो अदमान है किस बज़े से उठकता है जो यह बता रहे हैं जिसाफ से पता चल रहा है जिसे कि वो समान लेने गया था किसी की दुकान पर वहां पर किसी ने को यह जो से साथ घटना घट करी यह बहुत तो दुस्मन ही निकाली उस किसी को जब गलतीनी जciliation तो कोई इसको इससे बेद्से क्य माने गांने अब इसके वारे में में तो सब्सक्राइब्र लली शुक्रा लली जी आपके परोस में इस तरह की बर्वों की सब्सक्राइश साल की उमर जिसकी क्या कर दीए क्या कहना चाहिए वह बड़ा सिंपल परिवार था लड़का भी बहुत सिंपल था कभी बहुत कम लोगों ने उसे देखा यहां पर जादा यहां समय रहता नहीं खजूरी पर लगातार कुछ न कुछ खबरे आ रही है वहां एक बजार के कारण इतना आतिकरमण होता है जिसकी वज़े से एक्सिडेंट होते हैं दूसरा वहां आठ बजी के बास साम को इतने सराबी इतने जेब काटने वाले और इतने यह समाजिक तत्विगठा हो जाते है कि आम जन्मानस वहां जाही नहीं सकता आप रात के समय पर आप उदर आटो इस्टेंड है वह आटो नहीं पकड़ सकते इतना वह भयानक महौल बना रखा है वहां पर सारे जितने यमना पार्के इसमाई की चरसी जेब काटने वाले चूरी चकारी करने वाले सबी लोग महां पर रहते हैं और उन लोगों ने बगल में देखा मैंने कि जुगिया डाली है वह रहने भी लगे तो मैं पुलिस परसास्तन से आपकी माध्यम से अफील करना चाहूंगा कि खजूरी चौक पर विशेज ध्यान दे आम पब्लिक की सुरक्षा को ध्यान में रखते क्या मुख कारण है यहीं तो मैं पुलिस परसास्तन से यहीं अनुरूद करूंगा कि खजूरी चौक का विशेज ध्यान रखा जाए और उससे अतिकरमल को हटाया जाए और वहां जो भी एसमाजिक कत्व तरह के हैं एक और चला कि उनको पूरी तरह से सफाय किया जाए यह पूरा रोड ने बिलकुल मड़ा रोड बना रखा है वह जिस तरह से बहुत जो जो वहां पर घटना यह सुई की वारदा अभी पहली नहीं है कुछ सालों पहले आपने सुना होगा कि पुलिस वाले को एक समाजिक तर्थोधारा सुई घोब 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 के मार दिया गया तो यह सुआ कांड वहां पे पहला नहीं है यह सुआ कांड वहां लगातार होते रहते हैं पुलिस बस ध्यान नहीं देती बगल में एसीपी ऑफिस है खजूरी थाना है उस तरफ जाएंगे तो उसमानपुर थाना सास्त्री पारक थाना चौकी भी है वहां पे हमेशा मैं देखता हूं पुलिस तैनात रहती है लेकिन अधर कोई ध्यान नहीं दिया जाता है और तो और एक वहां वहां पारातंक है यही लोग वहां पे छीना जप्टी करने वालों के साथ मिलकर वारदात को अंजाम देते हैं वहां से पूरी तरह से अपराधिक लोगों का सफाय क किया जितने भी वहां ऐसा माजिक तत्व है यह सराव गांजा दारू है किसी भी तरह का नशा करने वाले लोग जो वहां इकठा होके छीना जप्टी करते हैं उनका पूरी तरह सफाय किया जाते हैं यह युनक द्वारा और यह प्रोसिट्यूशन लोग वहां पे गलत को पूरी तरह इंसाफ मिले यह अपने परिवार का एक लोटा कमाने वाला था इस पर पुलिस विसेज ध्यान दे इसके कातिल को जल से जल पकड़े पर नहीं गया कि कौन है जिसने ऐसी बारदात को अंजाम दिया और बताया जा रहा है कि वह अपने सिस्टर से मिलने के लि लेकिन अभी यह खुलासा नहीं हो पाया है कि वह सूरा मारने वाला कौन था और किस ने इस दर्दनाक बारदात को अंजाम दिया केमरा प्रस्टन रंजना सर्माक साथ में हूं इस पॉल टीवी टॉनटेन नीवी की दिल्ली